बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं Haq News, मैं हूं आमना सलीम सदीकी। सबसे पहले News हेडलाइंस। नवाज शरीफ समेत पूरी काबीना एटमी धमाकों के खिलाफ थी, वजीर रेलवे शेख रशीद का दावा। कहते हैं एटमी धमाके गौहर अयूब और राजा जफरुल हक ने किए। आइंदा नब्बे दिन पाकिस्तानी सियासत में अहम हैं। इकतीस जुलाई तक झाड़ू फिरने के बयान पर कायम हूँ। मौजूदा ऑपोजिशन लंगड़ी और अपाहज है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग हुई तो ये आखिरी जंग होगी। वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी का ट्वीट, नवाज शरीफ की नई तस्वीर हमारे अदालती निज़ाम का मुंह चढ़ा रही हैं। तस्वीरें बताती हैं अवाम एहतसाब के निज़ाम पर कितना एतमाद कर सकता है। पेट्रोलियम डिवीजन ने ओगरा की तेल की कीमतों में कम करने की समरी की मुखालफत कर दी। पेट्रोलियम डिवीजन के तेल के नर्ख बरकरार रखने की सिफारिश। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का तयन पंद्रह रोज बाद करने की तजवीज़ दे दी। इक्तिसादी राब्ता कमेटी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल का हतमी फैसला आज करेगी। ओगरा ने पेट्रोलियम मसनूआत के नर्ख सात से ग्यारह रुपये फी लीटर कम करने की सिफारिश की है। कोरोना का फैलाव बढ़ने के बावजूद हुकूमती एस ओ पीज नज़रअंदाज। Karachi कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया की ज़्यादातर फैक्ट्रियों में एहतियाती तदबीर को भुला दिया गया। फैसलाबाद मुत्तहिद फैक्ट्रीज में मजदूर ग्लव्स और मास्क के बगैर काम करने में मसरूफ। गुजरांवाला फैक्ट्रियों में एहतियाती तदबीर की धज्जियां बिखेर दी गईं। सुप्रीम कोर्ट में पेशावर बी आर टी मंसूबा के समात के लिए मुकर्रर। चीफ जस्टिस ने के पी के हुकूमत की अपील पर बेंच तश्कील दे दिया। जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में तीन रुकनी बेंच तीन जून को समात करेगा। हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ के पी के हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया था। वजीर आला पंजाब उस्मान बुजदार से सूबाई वजीर कानून राजा बशारत की मुलाकात। पंजाब असम्बली के आइंदा बजट इजलास के हवाले से बातचीत। कोरोना वबा के बाइस तर्ज ज़िंदगी बदल गया। समाजी तर्ज अमल में तब्दीली के लिए नए कवानीन मुतारिफ करवाना होंगे। कंबर और शाहपुर चाकर में भी फसलें चट कर डाली। पंजाब में टड्डी दल ने बहुत नुकसान पहुंचाया। टड्डी दल ने ज्यादा दरख्तों पर हमला किया। फसलों को एक से दो फीसद नुकसान पहुंचाया। नौ अजला में नुकसान का सर्वे कर लिया गया है।
फयाजुल हसन चौहान कहते हैं, मुईशियत को लूटने वाले शहबाज शरीफ नैब के एहतसाबी स्प्रे से छुपने की कोशिश में हैं। जाए हादसा पर तहकीकात का अमल मुकम्मल होने के करीब है। फ्रांसीसी हुकाम कहते हैं, पाकिस्तानी इन्वेस्टिगेशन टीम के अरकान फ्रांस जाएंगे। सीवीआर और एफटीआर पर टेक्निकल काम दो जून से शुरू होगा। फर्जंदान इस्लाम के लिए खुशखबरी, मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल से आम नमाजियों के लिए मरहला वार खोलने की इजाज़त। खादिमुल हरमैन शरीफैन शाह सलमान ने मंजूरी दे दी। नमाजियों को घर से वुज़ू करने, जाय Namaz साथ लाने की हदायत। खबरों की तफसील एक शॉर्ट ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा।
कोरोना वायरस से डरना नहीं।
रावलपिंडी में रहमानाबाद से राशन के नाम पर एक खातून ने बच्चा अगवा कर लिया। मजीद तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे तैयब हैदरी से।
जहां Lock Down के बायस आवाम गुर्बत का शिकार है, घरों में फाके हैं, हर तरफ कारोबार ज़िंदगी दरहम बरहम होकर रह गई है, गरीब का कोई पुरसान हाल नहीं। लेकिन दूसरी तरफ जराइम पेशा अफराद भी जुर्म करने से बाज न रहे। रावलपिंडी के इलाका रहमानाबाद में एक खातून से राशन के नाम पर धोखे से चंद माह का बच्चा Muhammad उमैर अगवा कर लिया गया। मुतासरीन ने Haq News से बात करते हुए बताया,
Imran Khan से दरख्वास्त है, मेहरबानी करके हमारी हेल्प करें। हम बहुत गरीब हैं, हमारे बच्चे हमें वापस वापस कर दो। हमारी Imran Khan से बहुत दरख्वास्त है, हम गरीब आदमी, हमारे आप एक औरत हमारा बच्चा लेके गई है राशन के बहाने।
बच्चे के वालिदैन का कहना है, वज़ीर आज़म पाकिस्तान Imran Khan से अपील करते हैं कि उनकी मदद की जाए और उनके बच्चे को जल्द अज जल्द बाज़याब कराया जाए। कैमरामैन मलिक एहसन के साथ तैयब हैदरी, Haq News, रावलपिंडी।
सेहवन शरीफ के इलाके गांव Allah रखियो बरहमाटी में बरकत बरहमाटी चार साल से डायलिसिस गुर्दों के मूजी मर्ज में मुब्तला है। बिलावल भुट्टो से इमदाद की अपील। रिपोर्ट कर रहे हैं सेहवन शरीफ से हमारे नुमाइंदे Muhammad अली मेमन।
जी सेहवन शरीफ के करीबी शहर भान सईदाबाद में बरकत ब्राह्मणी चार साल से डायलिसिस गुर्दों के मूजी मर्ज में मुब्तला है। वर्सा की जानिब से लाल बत्ती हैदराबाद, Karachi समेत सिंध के मुख्तलिफ अस्पतालों में इलाज करवाया। डॉक्टर्स ने दस लाख मांगा, लेकिन ज़्यादा रकम ना होने की वजह से मरीज़ घर में चारपाई पर पड़ा है। वर्सा ने मजीद बताया कि हम कड़ी धूप पर सारा दिन ईंट के भट्ठे पर मजदूरी करते हैं और चार सौ से पाँच सौ कमाते हैं, वो भी लेकिन घर के खर्च में चला जाता है। बरकत ब्राह्मणी की वर्सा ने वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह साहब और बिलावल भुट्टो समेत कई आला इख्तियारों को अपील करते कहा कि हमारी मदद की जाए ताकि हम बरकत ब्राह्मणी का ऑपरेशन सक्सेसफुल करवाएं। कैमरामैन फराज मंगल के साथ Muhammad मेमन, Haq News, सेहवन शरीफ।
मटियारी सिंध में कारोकारी तालीमी इदारों में बच्चों को हरासा करने, जाली डोमिसाइल, छोटी उम्र के बच्चों की शादियां, कबायली झगड़ों के खात्मे के लिए सिंध मेमन इत्तेहाद। तफसील बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे शाहिद खासखेली।
मटियारी सिंध में कारोकारी तालीमी इदारों में बच्चों को हरासा करने, जाली डोमिसाइल, छोटी उम्र के बच्चों की शादियां, कबायली झगड़ों के खात्मे के लिए सिंध मेमन इत्तेहाद और पाकिस्तान खासखेली इत्तेहाद का दस एजेंडा इत्तेहाद कायम। मटियारी सिंध मेमन इत्तेहाद के सरबराह हाजी अब्दुल रज़ाक मेमन और पाकिस्तान खासखेली इत्तेहाद के सरबराह सराय न्याज हुसैन खासखेली ने मटियारी में मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि दोनों बिरादरियां दस एजेंडा प्रोग्राम पर मुल्क मिलकर काम करने पर इत्तेहाद किया है। सिंध और सिंध में रहने वाले तमाम बिरादरियों को दरपेश मसाइल को हल करने के लिए मिलकर जदोजहद करेंगे। उन्होंने मजीद कहा कि दोनों बिरादरियां मिलकर सिंध में रहने वाले दीगर तमाम बिरादरियों से मिलकर एक वसी तर इत्तेहाद कायम करने की कोशिश करेंगी ताकि सिंध के अंदर कबीलाई झगड़े ख़त्म करने के लिए यह इत्तेहाद अहम किरदार अदा करेगा। सिंध में अमन की फ़िज़ा कायम करने के लिए हम सब मिलकर कोशिशें करेंगे। सिंध के मुख्तलिफ इदारों में बदतरीन करप्शन, बैड गवर्नेंस और सियासी पार्टी की ताकत के खिलाफ भरपूर जदोजहद करेगा। बल्दियाती इलेक्शन में मिलकर अपने उम्मीदवार नामजद करेगा। सिंध में तालीम व सेहत की खराब सूरत हाल पर मिलकर जदोजहद करेगा। सिंध में कारोबारी तालीमी इदारों में बच्चों को हरासमेंट, जबरी तौर पर मजहब तब्दील करने और छोटी उम्र के बच्चों की शादी करने वाली रस्मात के खिलाफ मिलकर जदोजहद करेगा। सिंध के अंदर किसी भी सिंध दुश्मन फैसले की और मंसूबे के खिलाफ यह इत्तेहाद हर वक्त जदोजहद करने के लिए तैयार होगा। उस मौके पर अनवर अली खासखेली, सरदार अयाज मेमन और दीगर भी मौजूद थे। कैमरा टीम के साथ शाहिद खासखेली, Haq News, मटियारी।
खैरपुर नाथन शाह के इलाके लोक कोसो रहवासियों ने बादसर अली कर कोसो, गुलाब कोसो के खिलाफ प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया। रिपोर्ट कर रहे हैं खैरपुर नाथन शाह से हमारे नुमाइंदे अहमद हुसैन चांडियो।
खैरपुर नाथन शाह के इलाके लौंग खोसो के रहवासियों ने बाअसर वडेरो अली गुल खोसो, गुलाब खोसो के खिलाफ प्रेस क्लब पहुंच के एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहरीन का कहना था कि अली गुल खोसो बाअसर है और हमारे खिलाफ कूड़े जाली मुकदमे दर्ज करवा रहा है। उस मौका पे उन लोगों ने सहाफ़ियों से बात करते हुए कहा कि
असांखे ॾियो ख़र्च मुंहिंजो उताक जो कोन्हे खणां न ॾींदो मां तव्हांजे मथां एफ़ I आर दाख़िल अली गुल खोसो लौंग खोसे जे ॻोठ जो आहे।
उहो केरु थो घुरे? त कहिड़े ॻोठ जा रहाकू अच्छा।
तंहिं में असांजा माण्हू खणाए आयो आहे, उन्हनि ते पंहिंजा नेट ते हलाए असांजे माण्हुनि ते कूड़ा इल्ज़ाम हणी केस हिन दाख़िल कराया।
तव्हां किथां जा आहियो? ॻोठु कहिड़ो?
जी एस पी साहिब इन में एस एच ओ पाण ॿई कलोके ॾींहं में असांजे ॻोठ आया आहिनि, उतां जांच पड़ताल हुननि कई आहे, जंहिंमें हुन असांजी मदद करे उन केस खे नाइनकारी में हुननि हलरायो आहे।
ठीक।
उन्हनि जी वॾी वॾी महिरबानी आहे असां ते। उन्हनि जा ॾह केस बि आहिनि, असांखे पंहिंजे जान जो ख़तरो बि आहे। असां बिल्कुलु वाज़िया करे चऊं था, असांखे कुझु बि थियो त असांजो ज़िम्मेवार इहो ई ख़ुदि माण्हू पाण आहे, अली गुल खोसो।
उनका मुतालबा है आईजी सिंध, डीआईजी हैदराबाद और एसएसपी दादू और डीएसपी खैरपुर नाथन शाह के फौरी इस चीज़ का नोटिस लेते हुए बाअसर वडेरे के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। कैमरा टीम के साथ अहमद हुसैन चांडियो, Haq News, खैरपुर नाथन शाह।
दुनिया भर में कोरोना वायरस से बचने के लिए किए गए Lock Down में मुतासिर दिहाड़ीदार मजदूर सड़कों पर निकल आए। दादू में होटल मालिकान का एहतजाज। रिपोर्ट कर रहे हैं हमारे नुमाइंदे अजीजुल्लाह खासखेली।
जी दादू में होटल मालकान का पुलिस के खिलाफ भत्ता लेने पर एहतजाजी मुजाहरा। कोरोना वायरस के मुतालिक हुकूमत की पॉलिसी और एस ओ पीज़ पर अमल करेंगे, हमें पुलिस की जानिब से तंग ना किया जाए। अगर होटल ना खोलने की दी गई तो पुलिस के खिलाफ तहरीक चलाएंगे और ख़ुद गिरफ्तारी पेश करेंगे। दादू शहर में होटल बंद होने से दिहाड़ीदार कमाने वाले मजदूरों को सख्त परेशानी का सामना है। दिहाड़ी पर कमाने वाले मजदूर होटल बंद होने पर भूख व बदहाली का शिकार हैं। होटल मालकान का दादू प्रेस क्लब में एहतजाजी मुजाहरा। इंडस्ट्रीज़ मुतालिक कारोबारी दुकान और शराब के अड्डे भी खोल गए हैं, मगर होटल ना खोलने दी गई हैं। होटल खोलने पर पुलिस भत्ता लेकर लाखों रुपए कमा रही है। हमारा आला हुकाम से मुतालबा है कि भूख व बदहाली से बचाया जाए और होटल्स को खोलने की इजाज़त दी जाए। कैमरा टीम के साथ अजीज़ुल्लाह खास के लिए Haq News दादू।
जी सिंध लिबरल फ्रंट के चेयरमैन नवाज खान ने कहा है कि मौजूदा सूरत हाल में सिंध बहुत से मसाइल का शिकार है। पंजाब के बालादस्त कुव्वतें और सिंध के जागीरदार सब एक पेज पर हैं। वो दरियाए सिंध पर डैम तामीर कराना चाहते हैं। सिंध में गैरों की आबादकारी किसी भी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। महेड़ से देखते हैं हमारे नुमाइंदे गुलाम हुसैन पहवर की इस रिपोर्ट में।
जी, मौजूदा सूरत हाल में सिंध बहुत से मसाइल का शिकार है। पंजाब की बालादस्त कुव्वतें और सिंध के जागीरदार सब एक पिच पर हैं। वो दरिया सिंध पर डैम तामीर कराना चाहते हैं। सिंध गैरों की आबादगारी किसी भी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। इन ख्यालात का इज़हार जी एस सिंध लिबरल फ्रंट के चेयरमैन नवाज़ खान ज़ौ ने नेशनल प्रेस क्लब मेहड़ में मीडिया से बातें करते हुए किया। उन्होंने कहा कि दरिया सिंध डैम तामीर करना वफाक को इख्तियारी नहीं है। आइन के आर्टिकल 155 के तहत पानी के मामला C C I council of common interest के हैं। बादशाह डैम, अखोड़ी डैम समेत सारे डैम बनाना गैर आइनी अमल है। ये अमल ना होना चाहिए। उन्होंने कहा कि हुक्मरान बादशाह डैम बनाकर पंजाब की बारह लाख बीस हज़ार एकड़ ज़मीन आबाद करना चाहते हैं और सिंध की साहिली पट्टी मलीर नदी से सीरानी तक पाकर समंदर की भेंट चढ़ जाएगी। क्या यह मुल्क का हिस्सा नहीं है? सिंध की तबाही किसी भी सूरत में कबूल नहीं है। उन्होंने कहा कि पंजाब सिंध का पानी चोरी करता रहा है, उसका सिंध को मुआवजा मिलना चाहिए। उन्होंने कहा कि सिंध में दीगर सूबों के लोगों को डोमिसाइल बना के दिए जाते हैं, मगर सिंध के लोगों को दीगर सूबों में डोमिसाइल बना के नहीं दिया जाता। ये सिंध हुकूमत की नाअहली है। सिंध में गैरों की आबादकारी और जाली शनाख्ती कार्ड बनाकर देना मजम्मत वाला अमल है, ये कभी भी बर्दाश्त नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि एक ज़िला में 350 से ज़्यादा मशकूक डोमिसाइल मिलते हैं तो सिंध के दीगर अजला में क्या असर होगा, जबकि डिप्टी कमिश्नर की तकर्रुरी वज़ीर आला सिंध महकमा दाखिला की जिम्मेदारी, मगर सिंध सरकार की गलत पॉलिसियों के बायस सिंध तबाही के किनारे पर है। सिंध के मादनी वसाइल दूसरों के सुपर्द किए गए हैं और सिंध के लोगों को भूख, बदहाली और बेरोज़गारी में मुब्तला किया गया है। उन्होंने कहा कि सिंध में उर्दू बोलने वालों को अपना भाई समझते हैं। यह वतन सिंधियों का है और उर्दू भी सिंध का हिस्सा है। इस मौके पर सिंध लिबरल फ्रंट के वाइस चेयरमैन Muhammad अली खुश, कौम परस्त रहनुमा कामरेड अनवर खोखर, कामरेड मुनवर खोखर, गुलाम अब्बास खासकेली और दीगर भी मौजूद थे। गुलाम हुसैन पंवर, Haq News, मेहड़।
सूबाई वजीर हरी राम किशोरी लाल ने सिविल अस्पताल मीरपुर खास में हीट स्ट्रोक वार्ड का इफ्तिताह कर दिया। मजीद जानते हैं मीरपुर खास से अपने नुमाइंदे मजहर गोरचानी से।
मीरपुर खास मेरा अपना शहर। सूबाई वज़ीर Hariram Kishori Lal civil hospital Mirpur Khas heat stroke ward का इफ्तिताह कर दिया। हरिराम किशोरी लाल ने सराहते हुए कहा कि M S civil hospital doctor Harchand Rai और डी एच ओ मीरपुर खास सैयद मुश्ताक शाह की काविशों से सिविल हॉस्पिटल मीरपुर खास में central AC heat stroke ward का इफ्तिताह किया, जिसमें मीरपुर खास ज़िले की आवाम को शिद्दत गर्मी हीट स्ट्रोक की मरीज़ों को फ़ायदा पहुँच सकेगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा आवाम की खिदमत की बात की है और इस पर अमल पैरा है, जिसका सबूत मीरपुर खास हीट स्ट्रोक वार्ड का क़याम है। इस मौके पर उनके हमरा M N A Shamima Panhwar साहिबा, नवाब अली खासकेली साहब, सरदार अब्दुल रशीद पंवर, अब्दुल रऊफ़ गोरी, अब्दुल सलाम मेमन, नासिर बलोच, शाहनवाज सुमरो भी मौजूद थे। Haq News, मीरवा गोरछानी।
ओकाड़ा चक नंबर 20 के आबादी के लिहाज से सबसे बड़े गांव में दौरे जदीद में भी हर बुनियादी सहूलत से महरूम। निकासी आब का निज़ाम ना होने से गलियों और बाजार जोहड़ों का मंजर पेश करने लगे। मजीद देखते हैं ओकाड़ा से सज्जाद अली की इस रिपोर्ट में।
तहसील रिनाला खुर्द के दो कस्बे बीस वन एल और सात फोर एल, जो कि कदीम और आबादी के लिहाज से सबसे बड़े गांव हैं, जिनकी आबादी तकरीबन पैंतीस हज़ार के लगभग है। आज जदीद दौर में भी हर बुनियादी सहूलत से महरूम हैं और मुज़िर सेहत है।
ज़ेर ज़मीन पानी कड़वा।
निकासी आब का निज़ाम ना होने से गलियां और बाज़ार जोहड़ों का मंजर पेश करने लगे हैं। बदलते मौसम से मक्खियों और मच्छरों की भरमार से कोरोना के साथ साथ डायरिया और मलेरिया जैसी वबाई अमराज के फैलने का शदीद अंदेशा है। गंदे पानी के जोहड़ों से बच्चे, औरतें, बुज़ुर्ग और नमाजी Hazarat गुजरने से कासिर हैं। निकासी आब का पानी लोगों के घरों में और किचनों में दाखिल होने से मकानों की बुनियादें बैठ जाने से घर की दीवारों में दरारें पड़ गई हैं, जिससे मकानों के ज़मीन बोस और कीमती जानें ज़ाया होने का ख़तरा सर मुंडलाने लगा है। औरतों का बाल्टियों के साथ गटरों से सुबह शाम पानी निकालना और घर के सामने बाज़ारों में पानी फेंकना, पानी की बदबू को दिन रात बर्दाश्त करना अरबाब इक़्तिदार और अरबाब इख्तियार के लिए लम्हा फ़िक्रिया है। या तो इनको पाकिस्तानी शहरी नहीं समझा जाता या फिर इनके वोट जाली होते हैं। अगर ये सब कुछ नहीं है तो फिर ये बुनियादी हक से महरूम क्यों हैं? कैमरामैन गज़नफ़र अब्बास के साथ सज्जाद अली, Haq News, उकाड़ा।
कोरोना वायरस की वबा के पेश नज़र Lock down ने जहां तमाम शोबों को मुतासिर किया है, वहीं सबसे ज़्यादा मुतासिर ट्रांसपोर्ट का शोबा हुआ है। सिंध हुकूमत की जानिब से अभी तक पब्लिक ट्रांसपोर्ट को सड़कों पर आने की इजाज़त नहीं दी गई है। तफसीलात बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे ज़ैनुल आबिदीन।
कोरोना वायरस वबा के खदशे के पेश नज़र किए जाने वाले Lock down ने जहां तमाम शोबों को मुतासर किया, वहीं सबसे ज़्यादा ट्रांसपोर्ट का शोबा मुतासर हुआ है। सिंध हुकूमत की जानिब से तीन माह गुजर जाने के बावजूद अब तक पब्लिक ट्रांसपोर्ट को सड़कों पर आने की इजाज़त नहीं दी गई है। डिग्री से भी तकरीबन रोज़ाना की बुनियाद पर सैकड़ों कोस्टर्स, कोचेस, वैन और बसेस मुसाफिर को इनकी मंजिल की जानिब रवाना करती थी, मगर अचानक Lock down के बाद आज तकरीबन तीन माह होने को हैं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट मुकम्मल तौर पर बंद है, जिसके बायस न सिर्फ ट्रांसपोर्ट मालकान बल्कि ड्राइवर्स, कंडक्टर्स, क्लीनर्स और बस अड्डों पर रोज़ाना की उजरत पर काम करने वाले मजदूर फाका कशी का शिकार हो गए। इस हवाले से ट्रांसपोर्टर जैन निज़ाम ने Haq News से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि
बंदिश बंदिश की वजह से जो ये मज़दूर तबका है, मिस्त्री हैं, कंडक्टर हैं, ड्राइवर हैं, क्लीनर हैं, इनके बहुत ही बुरे हालात हैं। ये रेहड़ियाँ लगाने पर, मज़दूरियाँ करने पर मजबूर हो गए हैं और आपको पता है पहले ही बेरोज़गारी बहुत है, तो इनका बहुत मुश्किल से गुज़र सफ़र भी नहीं हो रहा और ये बहुत परेशान है, ये मांगने पर मजबूर हो गए हैं और हमारे भी बहुत बुरे हालात हैं। तो जिस तरीके से पंजाब में, खैबर पख्तूनख्वा में और बलूचिस्तान में ट्रांसपोर्ट चला दी गई है, तो हमें भी सिंध हुकूमत से गुजारिश है कि मेहरबानी करके हमारा ख़याल रखते हुए, इनके बच्चों का ख़याल रखते हुए आप हमें भी एस ओ पीज़ के तहत गाड़ियाँ चलाने का मौका दिया जाए। जिस तरीके से आपकी जो भी एस ओ पीज़ हैं, जो भी आप कहेंगे हम वैसा करने के लिए, जो भी एहतियाती तदाबीर हैं हम करने के लिए तैयार हैं। तो मेहरबानी करके हमारी आला हुकाम से, वज़ीर आला साहब से, सबसे हमारी गुजारिश है कि मेहरबानी करके हमारा ख़याल रखते हुए, इन गरीबों का ख़याल रखते हुए, इनके आप हालात देखें कि ये अब मांगने पर मजबूर हो गए हैं। तो इनके जो है।
जब ड्राइवर Hazarat ने हुकूमत से इस मुतालबा किया है कि इनको इस शोबे से वाबस्ता वाबस्ता अफराद की माली मदद करनी चाहिए और इन्हें अपनी गाड़ियाँ सड़क पर लाने की इजाज़त देकर इन्हें भूख से और मुतवस्सिता तबके को सफरी सहूलत की फराहमी के लिए हुकूमती अमली अपना अपना कर ट्रांसपोर्टर को अपनी गाड़ियाँ चलाने की इजाज़त दी जाए। इस हवाले से ड्राइवर Hazarat का कहना था कि कि ट्रांसपोर्टर ने हुकूमत सिंध से मुतालबा किया है कि हमें भी इस एस ओ पीज़ के तहत ट्रांसपोर्ट चलाने की इजाज़त दी जाए ताकि हमारे घरों के चूल्हे भी जल सकें और हम फाका कशी से बच सकें। ज़ैनुल आबिदीन, Haq News, डिग्री।
अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद News और अपडेट्स के लिए देखते रहिए Haq News.